एन्टीवी टाइम जानता की बात जानता के साथ महराज की तच पर वेश भूशा पहन कर इस रेली में नाचते हुए इस रेली का आनंद लेते हुए पूरे गाउं की गलियों का भ्रमण करते हुए परम प्रताबी चत्रुपति शिवाजी महराज के जन्म उत्सव का कारेक्रम बनाया गया या पहली बार प्रत बत्टन में इस प्रकार का कारिक्रम देखने को मिला इसके पूर्व भी कारिक्रम होते थे लेकिन इस वर्ष बड़े हर्ष लास के साथ सैकडों की तादात में ग्रामिनों ने भाग ले कर इस रेली को सफल बनाया गाउं के पूर्व सरपंच सुबाश देश मुख से इस रेली के बारे में जानना चाहा तो उन्होंने बताया कि गाउं में इस प्रकार के कारिक्रम होने रहना चाहिए जिससे गाउं की एकता खंडता का संदेश सदीव देखने को मिलता है इसमें सभी समाच के लोग इस रेली में शामिल हुए या एक सफल कारिक्रम आने वाले समय में च्छत्रपती शिवाजी महराज की कारिक्रम की रूप रेखा बनाकर और भी बड़े रूप से मनाया जाएगा गाउं के ही संगथन के सद्द से आदित्व उर्फ टिंकू पतेल से इस आयोजन के बारे में जो पूछा तो उन्होंने बताया कि अब बस स्टेंट से होकर गाउं की मुख गलियों से होकर पूरे गाउं का ब्रामन किया जाएगा एवं परम प्रतापी छद्रपती शिवाजी महराज जी के जीवनी पर उनके इतिहास पर लोगों को जानकारियां प्रदान करेंगे उनके जीवनकाल में जो जो कार्य उनके द्वारा हुए उसके जानकारी समस्त ग्राम वासियों को देंगे विजय भंचारे की खबर तो उसी तत्वधान में यहां से रेली निकली हुई है चत्रवधी सिवाजी महाराच जन्मोट्सों के लिए और ये बट्टन के मुख्यमार के से होते हुए बजार चोक में समापत होगी और उसके बाद एक बौत्धिक होगा जो कि महाराच के बारे में बताए जाएगा कि मह समस्त ग्रामवासी और चत्रवधी सिवाजी महाराच संगठन के तत्वधान में निकली होगी ये रेली का हातर जाएगी ये पूरे काओ ब्रहमन करके पजार चोक में समापत होगी पौत्धिक के बाद इसमें हमने एक और चीज देखने में है रिली में कि इसमें महिला है और चोटे नन्यमने बच्चे काफी उच्छा से बेली में भाग लिए है जी बिलकुल यहां पर सारे महिला है जिनको हमने जो हमारा जो संगठन है हम सबने पूरे काओ में निमंतरन दिया है कि महाराज की जन्मुत्सव है इसे सब को आना है तो उसी के कारण सारे महिला है वगेरा सारे बच्चे वगेरा सबाए है जो की बढ़ चल कर सयोग कर रहे है साथ में भूज रहे हैं दन्यवाद